यात्रा की 40 दिनों तक चलने वाली वार्षिक पवित्र अमरनाथ यात्रा इस साल 29 जून से शुरू होगी और अगस्त में रक्षाबंधन के दिन आखिरी दर्शन के साथ खत्म होगी। लेकिन 1200 फीट की ऊंचाई वाली यात्रा को लेकर पिछले दिनों कुछ हिदायतें भी जारी की गई हैं। पेश है ये रिपोर्ट।
कश्मीर में आतंकी घटनाओं के बढ़ने से शांतिपूर्ण अमरनाथ यात्रा की चुनौती सामने है। वैसे जम्मू कश्मीर सरकार ने अमरनाथ यात्रा के पूरे रास्ते को अत्यधिक संवेदनशील घोषित किया है। साथ ही सुरक्षा बलों को निर्देश दिया है कि श्रद्धालुओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए जरूरी कदम उठाए जाएँ। उधर अमरनाथ श्राइन बोर्ड ने सुरक्षित यात्रा के लिए कुछ हिदायत भी जारी की हैं। रोजाना साढ़े सात हजार साढ़े सात हजार श्रद्धालुओं को पहलगाम व बालटाल दोनों रूटों से रवाना किया जाएगा। अमरनाथ श्राइन बोर्ड की तरफ से स्वास्थ्य विभाग के डॉक्टरों की टीमें प्रमाण पत्र जारी करेंगी। स्वास्थ्य प्रमाण पत्र श्रद्धालुओं के लिए अनिवार्य है। तेरह साल से कम और पचहत्तर साल से ज्यादा उम्र वाले यात्रा नहीं कर सकते हैं। छह सप्ताह से अधिक गर्भवती महिलाओं को यात्रा की इजाजत नहीं मिलेगी। श्री अमरनाथ बोर्ड मुफ्त में यात्रियों का इंश्योरेंस करेगा। एक यात्रा परमिट पर केवल एक यात्री ही अमरनाथ यात्रा पर जा सकेगा। पवित्र अमरनाथ यात्रा की खातिर यात्रियों को अपना रजिस्ट्रेशन करवाना आवश्यक है। यात्रा में शामिल होने के लिए अब तक दो लाख से अधिक पंजीकरण हो चुके हैं। यह संख्या और बढ़ने की उम्मीद है। बड़ी संख्या में लोगों का आगमन सुरक्षा के लिए चैलेंज है। केंद्र सरकार ने सुरक्षा बलों की नब्बे अतिरिक्त कंपनियाँ तैनात करने का फैसला किया है। राज्य पुलिस ने केंद्र से सुरक्षा बलों की दो कंपनियाँ मांगी हैं। पिछले साल इनकी संख्या एक सौ नवासी थी। राज्य ने सीआरपीएफ और एसएसबी की कंपनियाँ मांगी हैं ताकि कानून व्यवस्था बनाए रखने में मदद मिले। इस साल सत्ताईस हजार सुरक्षाकर्मी यात्रा सफल बनाने के लिए घाटी में तैनात किए जाएँगे। बाबा बर्फानी की यात्रा धार्मिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। हिमालय की वादियों के नज़ारे से यात्रा की थकान तो जरूर कम होती है, लेकिन कश्मीरियत की शानदार रवायत यहाँ आज भी यात्रियों को आकर्षित करती है। घोड़े वाले और लोकल सपोर्ट के बिना ये यात्रा अधूरी है। ये यात्रा इकोनॉमिक्स के साथ साथ भाईचारे का संदेश भी देती है। ब्यूरो इनपुट के साथ मसरूर फैजी की रिपोर्ट, DD NEWS.